हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Banking Spartan में। सो Banking Spartan की ये new series science, economy and world affairs, इसमें हम वेरियस टॉपिक जो हॉट टॉपिक जो कि करंट अफेयर के न्यूज़ में रहेंगे उसको डिस्कस करेंगे और ये बाइलिंगुअल रहेगा। तो without any delay let's start. So recently एक जो हॉट टॉपिक है जो काफ़ी न्यूज़ में है, China use microwave attack on Indian soldiers, तो इसके ऊपर हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो without any delay let's begin. तो जैसा कि अभी ये न्यूज़ में था कि recently India dismissed fake report about China's use of microwave weapons. तो जैसे कि आप जानते हो कि ये काफ़ी समय से इंडिया और चाइना के बीच में जो स्टैंड ऑफ चल रहा है, तो इसको कितना टाइम हो चुका है, इसको लगभग सिक्स मंथ्स हो चुके हैं। जैसे कि आप देख सकते हो सिक्स मंथ्स इसको हो चुके हैं। तो एक रिपोर्ट आई है रिसेंटली डेली ब्रिटिश डेली न्यूज़पेपर के द्वारा, कौन सी, द टाइम्स के द्वारा, which had quoted a Chinese professor to claim that the Chinese army had used microwave weapons to drive Indian soldiers away from their position in eastern Ladakh. तो ईस्टर्न लद्दाख में जो आ, हमारे जो सोल्जर्स हैं उनकी पोजीशन को हटाने के लिए जो चाइनीज़ आर्मी है उसने microwave weapons का यूज़ करा है। ऐसा किसने क्लेम करा है, ऐसा चाइनीज़ प्रोफेसर है उसने एक रिपोर्ट में क्लेम करा है। अब क्या होता है माइक्रोवेव हथियार, जो माइक्रोवेव हथियार हैं इसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। तो जो माइक्रोवेव वेपन है वो उनको क्या बोलते हैं, उनको डायरेक्ट एनर्जी वेपन्स कहा जाता है। तो ये कम घातक होते हैं, ये इतने घातक नहीं होते हैं जिसमें कोई भी गंभीर चोट लगने का या मौत का खतरा नहीं होता है। तो माइक्रोवेव हथियार जो होते हैं वो शरीर के अंदर मौजूद पानी को गर्म कर देते हैं और इससे क्या होती है, जलन होने लगती है, आपकी स्किन जलने लगती है। ये जलन उतनी होती है जितनी एक गर्म बल्ब को छूने पर होती है। तो एक गर्म बल्ब को अगर आप छुओगे तो जितनी जलन होती है उतनी जलन इस माइक्रोवेव हथियार से होती है। तो माइक्रोवेव हथियार असर तब तक होता है जब तक कि आप उस टारगेट की जगह उसी जगह खड़े हो, लेकिन निकल जाने पर उसका असर ख़त्म हो जाता है। जैसे कि आप इस, इस उसमें देख रहे हो आप कि आपको इसमें दिख रहा होगा कि इस पिक्स में कि जैसे कि एक माइक्रोवेव हथियार का यूज़ किया हुआ है, तो इसमें जब तक आप इस टारगेट पर खड़े रहोगे तब तक आपको वहाँ पर जलन होती रहेगी स्किन के ऊपर, क्योंकि वो क्या करता है कि बॉडी में जितना भी पानी है जो भी बॉडी जो है वो होल्ड करके रखती है, तो उसको क्या करता है वो सोखने लगता है, जैसा ये माइक्रोवेव में होता है, है ना। तो उस वजह से क्या होता है, आपको जलन होने लगती है और चक्कर आने लगते हैं उस वजह से। तो यहाँ पर जब तक आप रहोगे जब तक कि आपको जलन होगी, जैसे आप यहाँ से टारगेट से हट जाओगे, जैसे कि इसमें बोला हुआ है, जैसे आप एक बार टारगेट से निकल जाते हो तो इसका असर क्या होता है, ख़त्म हो जाता है। क्या हो जाता है, इसका असर ख़त्म हो जाता है। अब कैसे काम करते हैं माइक्रोवेव हथियार, तो जो माइक्रोवेव जो भी हथियार होते हैं वो कभी ना कभी माइक्रोवेव ओवन में खाना ज़रूर खाया होगा अपन ने, तो माइक्रोवेव हथियार जो होते हैं उसी तर्ज पर काम करता है जैसा माइक्रोवेव ओवन करता है। तो जिस तरह माइक्रोवेव ओवन में खाने में मौजूद पानी को टारगेट कर गर्म करता है ताकि खाना जो है वो गर्म हो सके, इसी तरह माइक्रोवेव हथियार भी इंसान शरीर में मौजूद पानी को क्या कर देता है, गर्म कर देता है, जिससे क्या होता है शरीर का टेम्परेचर बढ़ जाता है। और इन हथियारों में के रेडिएशन में माइक्रोवेव्स की जगह मिलीमीटर वेव्स का यूज़ किया जाता है।
जो ये हमारे जो माइक्रोवेव हथियार है, इसमें क्या होता है, रेडिएशन का यूज़ नहीं होता, इसमें मिलीमीटर वेव्स का यूज़ होता है। इन हथियारों से एक किलोमीटर तक टारगेट किया जा सकता है। कितने किलोमीटर तक? इन हथियारों से एक किलोमीटर तक टारगेट किया जा सकता है। और क्या होता है, माइक्रो हथियार से जब हमला करते हैं तो हमला करने पर शरीर का तापमान कितना हो जाता है, फिफ्टी डिग्री सेल्सियस, पचास डिग्री सेल्सियस तक इसका तापमान पहुंच जाता है। जबकि हमारा जो शरीर होता है, शरीर का जो टेम्परेचर वो कितना होता है, thirty six point one degree से thirty seven point two seven, thirty seven point two degree Celsius के बीच में तापमान सामान्य माना जाता है, जो हमारे शरीर का तापमान है। अब जो चीनी, चीन के जो अखबार है ग्लोबल टाइम्स, उसके मुताबिक जो माइक्रो हथियार है वो दो तरीके से काम करता है। कितने तरीके से? दो। पहला जो होता है जिसमें क्या होता है कि एक व्यक्ति को टारगेट किया जाता है। पहला जो होता है वो कितने, एक व्यक्ति को टारगेट किया जाता है। जो दूसरा होता है उसमें भीड़ को टारगेट किया जाता है। किसको? भीड़ को, ताकि वो तिरबितर हो जाए, है ना। तो ये, ये था ग्लोबल टाइम्स के अनुसार। फिर क्या होता है जब माइक्रो हथियार से हमला होता है, बॉडी कैसे रिस्पॉन्ड करती है? तो क्या होता है कि शरीर में पानी की कमी हो जाती है, है ना, जिससे क्या होती है, उल्टी आने लगती है और शरीर क्या हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है। खड़े रहने पर भी क्या होता है, खड़े रहते नहीं बनता है, नाक से खून निकलने लगता है, सिर दर्द होने लगता है, शरीर कांपने लगता है, जिससे आपको क्या होता है कि चक्कर आने लगते हैं और कभी-कभी आप गिर भी पड़, गिर भी जाते हो उसके कारण। अब विच कंट्री, अब किस किस कंट्री के पास ये microwave weapons है? तो अ नंबर ऑफ कंट्री तो to have developed those weapons to target both humans and electronic system according to a report in Daily Mail. China first put on display. तो चाइना ने सबसे पहले इसको शो ऑफ करा था माइक्रोवेव वेपन को, कब? 2014 में। कब? एक एयर शो में। उसका नाम क्या था? पोली, पोली डब्ल्यू बी वन। क्या नाम था? Poly W B one. Sorry for my hand writing, मेरी हैंड राइटिंग थोड़ी ख़राब है। अब United States has also developed a prototype microwave styles, जिसको क्या बोलते हैं वो active denial system. United State ने भी वो एक्टिव जो कि डेवलप करा एक प्रोटोटाइप जिसका नाम क्या दिया, एक्टिव डेनियल सिस्टम। अब in FAQ post online US Department of Defense says that the active denial system needed because first non lethal direct energy, वो क्या है, first non lethal direct energy counter personnel system है with extend range greater currently fielded non lethal weapons. जो नॉन लेथल वेपन्स है उससे ज़्यादा एक्सटेंड तक जा सकता है ये, है ना। अब ब-, क्या भारत में, भारत भी ऐसे हथियारों पर काम कर रहा है क्या? तो हाँ, भारत भी ऐसे हथियारों पर काम कर रहा है, लेकिन अभी शुरुआती चरण में है। जैसे कि 2019 में जो कि D R D O, D R D O के चेयरमैन डॉक्टर जी सतीश रेड्डी, इन्होंने कहा था कि आज हमें जो डायरेक्ट एनर्जी वेपन की बहुत ज़रूरी है, है ना। दुनिया में, दुनिया इसकी तरफ बढ़ रही है, हमें भी इसको लेकर प्रयोग कर रहे हैं। कौन? भारत भी इसको लेकर प्रयोग कर रहा है। पिछले 3-4 सालों में हमने 10 किलो वाट से लेकर 20 किलो वाट तक के जो हथियार है वो डेवलप करने के लिए काम कर रहे हैं, है ना। तो 2017 में डीआरडीओ ने कर्नाटक के चित्रदुर्ग में, कर्नाटक के चित्रदुर्ग में एक किलो वाट के हथियार का टेस्ट किया था। उस समय रक्षा मंत्री कौन थे? अरुण जेटली, है ना। हम लोगों ने भी कर्नाटक के चित्रदुर्ग में एक किलो वाट तक के हथियार का टेस्ट कर लिया है। अब जो की हाईलाइट्स हैं इस वीडियो के वो थोड़ा जान लेते हैं। तो इसमें क्या हाईलाइट्स क्या थे, एक यूएसएसआर है, यूएसएसआर भी बिलीव करता है कि उसने यूज़ किया था microwave weapons का यूएस के अगेंस्ट में, डिप्लोमेट्स में, तो फर्स्ट टाइम उन नाइनटीन सेवेंटीज़ में। तो अभी रिसेंटली भी आप, आपको पता होगा कि 2017 में, 2017 में यूएसएसआर जो कि यूएसए ने कंफर्म करा था, मतलब एक तरीके से बताया था यूएस ने कि यूएसएसआर ने, जो कि रशिया ने उसके जो यूएसए के जो डिप्लोमेट्स हैं उनके ऊपर साउंड वेव का यूज़ किया। किसका? साउंड वेव का, साउंड वेव का। और ऐसा माना जाता है कि वो साउंड वेव ना होकर वो क्या थी, वो वो इसे ही माना गया है, क्या, जो कि microwave वेपन माना गया। Microwave weapon are among several types of direct energy weapons. ये डायरेक्ट एनर्जी वेपन है that have been developed by military scientist around the world. तो किस कौन डेवलप करता है? ये मिलिट्री साइंटिस्ट डेवलप करते हैं अराउंड द वर्ल्ड, मतलब दुनिया की कितनी जितनी भी कंट्रीज हैं उनमें जो खास जो डेवलपिंग कंट्री है या डेवलप कंट्री है उनके मिलिट्री साइंटिस्ट इसको डेवलप करते हैं। और ब्रॉडली स्पीकिंग डी डब्ल्यू एस जो कि इसको क्या बोलते हैं, डायरेक्ट एनर्जी वेपन, ये टू टाइप्स के होते हैं, एक हायर एनर्जी लेज़र होती है, एक हाई पावर माइक्रोवेव्स होती है। एक लेज़र्स होती है और एक क्या होती है, माइक्रोवेव्स, है ना। तो China had first put on display its microwave weapon called poly W B M, जैसे हमने अभी पढ़ चुके हैं वीडियो में कि किसने, चाइना ने सबसे पहले शो ऑफ करा था। United States has developed a prototype microwave style weapon, जिसको क्या बोलता है वो, एक्टिव डेनियल सिस्टम। कौन? यूएसए। यूएसए ने क्या बनाया? एक्टिव डेनियल सिस्टम, है ना। तो ये था एक comprehensive video for hot topic जो कि रिसेंटली न्यूज़ में था, जिसमें काफ़ी सारी चर्चाएँ चल रही थी कि चाइना ने माइक्रोवेव वेपन का यूज़ करके इंडिया पर, इंडिया के सोल्जरों पर किया है, जो कि अभी रिसेंटली इंडियन आर्मी ने उसको डिनाई कर दिया है, है ना। सो आज के इस हॉट टॉपिक में इतना ही। That's all from my side and please do subscribe your own channel Banking Spartan. Thank you.